हाय एवरीवन, आज मैं आपके लिए लाई हूँ Rajasthani Malai Papad ki sabzi, जो खाने में बहुत ही स्वाद लगती है और रेस्टोरेंट स्टाइल Rajasthani Malai Papad ki sabzi, जिसे आप गर्मा गर्म चपाती, पराठे या राइस के साथ सर्व कर सकते हैं, सबको बहुत ही पसंद आएगी। स्वागत है आपका मेरे चैनल SHADES OF FOOD में। शुरू करते हैं रेसिपी। इसके लिए 3 से 4 पापड़ लेंगे। ये सब्जी परिवार के 4 सदस्यों के लिए काफ़ी है। तवा हल्का सा गर्म करेंगे और उस पर सभी पापड़ रोस्ट कर लेंगे। आप चाहें तो इन्हें डायरेक्ट फ्लेम पर भी सेक सकते हैं, लेकिन उससे पापड़ हल्का सा जल जाता है और सब्जी में पापड़ का रंग अच्छा नहीं आता है, इसलिए कोशिश करें कि इन्हें तवे पर ही रोस्ट करें। अब सारे पापड़ रोस्ट करने के बाद में एक पैन लेंगे। पैन में छोटा 1 चम्मच घी का डालेंगे। आप घी, घी से सब्जी का स्वाद बहुत ही बढ़िया आता है, आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। और 1 बड़ा चम्मच तेल का डालेंगे। तड़के के लिए छोटा आधा चम्मच जीरा डालेंगे, 2 साबुत लाल मिर्च डालेंगे, 1 इंच अदरक का टुकड़ा कद्दूकस करके डालेंगे, 2 हरी मिर्च बारीक कटी हुई डालेंगे। आप अगर लहसुन प्याज खाते हैं तो 8 से 10 लहसुन की कलियां और 1 प्याज बारीक काट कर वह भी ऐड कर सकते हैं या उनका पेस्ट बनाकर डाल सकते हैं। अब 1 कप ताज़ा दही लेंगे। दही एकदम ताज़ा होना चाहिए, बिल्कुल भी खट्टा नहीं होना चाहिए। उसे अच्छे से मैं मिक्स कर लेंगे और उसके अंदर सभी मसाले, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। थोड़ा सा पानी डालेंगे इसकी कंसिस्टेंसी एडजस्ट करने के लिए। देखिए कुछ इस तरह से हमारा दही हो जाएगा। अब सारे पापड़ जो हमने रोस्ट किए थे उनके टुकड़े कर लेंगे। छोटे-छोटे पीसेस करने के बाद के अंदर सारे पापड़ों के, अब उस पैन के अंदर जिसमें हमने अदरक और हरी मिर्च का तड़का लगाया था उसमें दही का मिक्सचर ऐड करेंगे और लगातार चलाते हुए इसे उबाल आने देंगे। जब तक उबाल नहीं आता है जब तक आपको इसे लगातार चलाते जाना है, नहीं तो दही फटने का डर रहेगा। देखिए उबाल आ चुका है। अब इसके अंदर छोटा आधा चम्मच नमक का डालेंगे। आप अपने स्वाद अनुसार नमक कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। नमक ज़्यादा हम इसलिए नहीं डालेंगे क्योंकि पापड़ में भी नमक होता है। भुनी हुई Kasoori Methi डालेंगे आधा चम्मच और एक चौथाई चम्मच Garam masala डालेंगे। एक छोटा चम्मच नारियल का पाउडर डालेंगे जिससे सब्जी का स्वाद बहुत ही बढ़िया आएगा। मैंने आधा कप Cream यूज़ ली है। अगर आपके पास फ्रेश Cream नहीं हो तो घर पे जो दूध की मलाई निकलती है उसे अच्छे से फेंट कर आप वह भी काम में ले सकते हैं। और जो भुने हुए पापड़ थे उनके टुकड़े करके हमने रखे थे, अब वह ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आप चाहते हैं कि ये सब्ज़ी थोड़ी तरी वाली बने तो इस टाइम पे इसके अंदर थोड़ा सा पानी भी डाल सकते हैं। हरे धनिया और हरी मिर्च के साथ गार्निश करेंगे। तैयार है हमारे malai papad ki sabzi. बहुत बार ऐसा होता है कि हमारे घर में कोई सब्ज़ी नहीं होती है और हमें कुछ अच्छी सी सब्ज़ी बनानी होती है या कोई गेस्ट आते हैं तो फटाफट से कोई सब्ज़ी प्रिपेयर करनी होती है, तो आप मलाई पापड़ की ये सब्ज़ी बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, सभी को बहुत पसंद आएगी। तैयार है malai papad ki sabzi. गार्निश करते हैं इसे हल्की सी Cream के साथ और हरे धनिए के साथ में। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये रेसिपी। और अगर आपको रेसिपी पसंद आती है तो लाइक, कमेंट, शेयर। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching my recipe.